आइए आप सभी को एक कहानी सुनाते हैं। यह कहानी मैंने एक बहुत ही खूबसूरत इंसान से सुनी थी और सुनने के बाद काफ़ी ज़्यादा प्रभावित भी हुआ। तो सोचा ये कहानी क्यों ना आप सभी से साझा की जाए। यह कहानी जापान देश की है। जापान देश में एक युवा एक ज़ेन महात्मा से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित था। तो उस युवा ने उन ज़ेन महात्मा को अपने घर पर आमंत्रित किया एक पार्टी में। उस पार्टी में उसने अपने ऑफ़िस के लोगों को बुलाया, अपने रिश्तेदारों को बुलाया, अपने दोस्तों को बुलाया जिन्हें वो चाहता था कि वो उन ज़ेन महात्मा के विचारों को सुने, समझें और जो भी प्रभावित हो और तो अपना जीवन उस राह पर चलाए। उसका जो घर था वो सातवें मंजिल पर था। अपनी बिल्डिंग काफ़ी बड़ी बिल्डिंग थी। और ज़ेन महात्मा आए, सारे लोग आए, ज़ेन महात्मा को घेर कर सभी लोग बैठे हुए थे। उनसे बातें सुन रहे थे, उनसे सवाल पूछ रहे थे, चर्चाएँ हो रही थी। तभी अचानक से भूकंप आने लगा। आप सभी जानते हैं जापान में भूकंप आम बात है। जब भूकंप आने लगा तो सभी लोग भागने लगे बाहर की तरफ़। रिश्तेदार, दोस्त, बिल्डिंग के दूसरे लोग, कोई सात, सातवें से छठवें फ्लोर भाग रहा है, कोई नीचे भाग रहा है। सीढ़ियों पर भीड़ हो गई और जो युवा इंसान था जिसने पार्टी को आयोजित किया था, वो गेट पर ही अपने अटक के रह गया। वो निकल ही नहीं पा रहा, इतनी भीड़ हो गई। तो उसी में उतने में उसको ख्याल आया कि मैंने जो ज़ेन महात्मा को आमंत्रित किया था अपनी पार्टी में, जो हमारे मुख्य अतिथि हैं, वो कहाँ रह गए? सारी भीड़ में देखा उसने, वहाँ पे ज़ेन महात्मा मिले नहीं। इधर उधर हर जगह देख लिया, नहीं मिले। तो उसे लगा हो सकता शायद अंदर रह गए हों, अंदर वो फंस गए होंगे। तो अंदर देखता हूँ। अंदर जब उसने देखा तो वो ज़ेन महात्मा कुर्सी पर पालथी मारकर बैठे हुए हैं, आँख बंद है उनकी, और लग रहा है जैसे साक्षात बुद्ध ध्यान में बैठे हुए हैं, साक्षात बुद्ध की संगमरमर की मूर्ति ध्यान में बैठी हुई है। वो उन्हें देखकर इतना आकर्षित हुआ कि उनके पास गया और नीचे बैठ गया और इंतज़ार करने लगा कि कब उन ज़ेन महात्मा की आँखें खुलेंगी। अब भूकंप लगातार उसके झटके आ रहे हैं। जब भूकंप के झटके खत्म हुए, ज़ेन महात्मा की आँख खुली तो ज़ेन महात्मा ने बात करना शुरू कर दिया जहाँ से बात खत्म हुई थी भूकंप आने से पहले। तो उस युवा इंसान ने कहा कि महात्मा, मुझे तो कुछ चीज़ याद नहीं है क्योंकि बीच में इतनी बड़ी आपदा आ गई, सारा का सारा शहर इसके बारे में बातें कर रहा है, सारा का सारा हुई थी भूकंप आने से पहले।
तो उस युवा इंसान ने कहा कि महात्मा, मुझे तो कुछ चीज़ याद नहीं है क्योंकि बीच में इतनी बड़ी आपदा आ गई, सारा का सारा शहर इसके बारे में बातें कर रहा है, सारा का सारा शहर उससे बचने की कोशिश कर रहा था, हर जगह हाहाकार मचा हुआ है। तो मुझे तो कुछ भी याद नहीं है, लेकिन मुझे सिर्फ आपसे एक सवाल पूछना है कि इतनी बड़ी आपदा आ गई, सब लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे थे और आप यहाँ पर आराम से पालथी मार कर मार कर बैठे हुए थे। तो ज़ेन महात्मा ने कहा कि भागा तो मैं भी, पर मेरा भागना तुमसे दिखा नहीं। तुम बाहर की तरफ भागे, सब लोग बाहर की तरफ भाग रहे थे, लेकिन मैं अंदर की तरफ भागा। तुम वहाँ भागे जहाँ पर भूकंप था। भूकंप इस घर में भी था, भूकंप इस बिल्डिंग में भी था, भूकंप तुम नीचे निकल कर जाते किसी पार्क में वहाँ पर भी था, सड़क पर भी था। तुम भूकंप से भूकंप की तरफ जा रहे थे। मैंने अपनी आँखें बंद कर की अपने अंदर टटोला, अपने अंदर वो जगह ढूँढने की कोशिश करी जहाँ पर बाहरी किसी भी चीज़ का प्रभाव नहीं पड़ता। बाहर कितना भी बड़ा भूकंप आ जाए, कितनी भी बड़ी आपदा आ जाए, अंदर उस चीज़ का प्रभाव नहीं पड़ता। तो मैं उस जगह जाने की कोशिश कर रहा था। चिंता सिर्फ इस बात की थी कि उस जगह जो मेरे अंदर है, जहाँ पर शांति है, परम शांति है, वहाँ पहुँचने से पहले कहीं मैं मर न जाऊँ। मैं जब वहाँ पहुँच गया तो फिर कैसा मरना और कैसा जीना। वहाँ पहुँचने के बाद तो कुछ मुझे पता ही नहीं चला कि क्या हो रहा है बाहर, क्या नहीं हो रहा है। तो आप सभी से बस यही कहना है कि जीवन में कितनी भी तरह के भूकंप आए, बहुत सारे भूकंप आते रहते हैं, रोज ही आते रहते हैं जीवन में, बहुत सारी चुनौतियाँ आती रहती हैं, लेकिन हमें उन चुनौतियों से जूझने के लिए बाहर भागने की ज़रूरत नहीं है। उन चुनौतियों से लड़ने के लिए या उनसे पार पाने के लिए हमें बाहर भटकने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि उनसे पार पाना है तो हमें अपने अंदर जाने की ज़रूरत है। और हमें अपने अंदर, हम सबके अंदर एक ऐसी जगह होती है जिस जगह पर हम जाएँ तो बाहर की किसी भी अवस्था से, बाहर की किसी भी चुनौती से, बाहर की किसी भी आपदा से हमें वहाँ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। आ, मैंने तो यही सीखा है और मैंने सीखा है कि अभी आ, हमारा अंदर जाने का समय है, तो हम आ, अपने अंदर की चीज़ों को टटोलें, समझें और एक जगह देखें जहाँ पर हम हमेशा अपने आप को पा सकते हैं। अगले हफ्ते मैं आपसे फिर से मिलूंगा एक नई कहानी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।